यह जगत सारा क्षणिक है और आत्मा एक नित्य है। आत्मा का अनुभव बस एक मात्र नित्य है। चैतन्य चैतन्य चैतन्य। चैतन्य स्वभावी भगवान आत्मा। अनादि अनंत शुद्ध चैतन्य मात्र है। ज्ञान मात्र है। मैं शुद्ध चैतन्य मात्र, ज्ञान मात्र। भगवान आत्मा हूँ। त्रिकाल शुद्ध चैतन्य परमात्मा हूँ। समस्त संयोग एवं संयोगी भावों से न्यारा, त्रिकाल ध्रुव सत्ता स्वरूप चैतन्य तत्व हूँ।
एक में अनंत गुणों का रूप होने पर भी प्रत्येक गुण स्वतंत्र है। प्रत्येक गुण स्वतंत्र होने पर भी जो अनंत गुणों का घनपिंड है, यह ध्रुव चैतन्य परमात्मा मैं हूँ। मैं अपराधी हूँ। इस स्वीकार से ही मेरा भव्यपना सिद्ध होता है। मैंने अपराध किया है, इसलिए मैं यहाँ भटक रहा हूँ। मुझमें दोष है, इसलिए दूषित होता हुआ मैं जन्म मरण कर रहा हूँ। मेरा उपयोग इतना चंचल है और चित्त इतना मलिन है कि स्व पर का विवेक ही नहीं है। मैं अपराधी हूँ, वरना परिभ्रमण क्यों करता। यदि मैंने अपराध ही नहीं किया हो तो मैं सर्वोच्च शिखर सिद्ध शिला पर विराजमान होता। यहाँ मध्य लोक में, तीन लोक में चक्कर क्यों काटता। मैं अपराधी हूँ, इस अपराध का हे भगवान मैं स्वीकार करता हूँ। मैं अपराधी हूँ, इसलिए संसार परिभ्रमण हो रहा है। यदि मैं स्वयं के अपराध का स्वीकार भी न करूं तो संसार परिभ्रमण बिना किसी कारण के हो रहा है, यह मानना पड़ेगा। मैंने कुछ भी नहीं किया और फिर भी भटक रहा हूँ। मैं अकारण भटक रहा हूँ। यदि कोई कारण ही नहीं है तो फिर भटकना स्वभाव हो गया, क्योंकि स्वभाव के लिए कोई कारण नहीं होता। पानी शीतल है, इसके लिए कोई कारण नहीं है। अग्नि उष्ण है, इसके लिए कोई कारण नहीं है। और मैं भटक रहा हूँ, मैंने कुछ भी नहीं किया, कोई कारण नहीं है, तो भटकना स्वभाव हो गया। और जिसके स्वभाव में ही भटकना है वह अभव्य होता है। जिसे कभी मुक्ति हो ही नहीं सके, जिसके भीतर ही भटकना लिखा है, वह अभव्य है। यदि मैं निर्दोष ही हूँ, यदि मैं निरअपराधी ही हूँ, तो फिर यहाँ क्यों भटक रहा हूँ? और बिना किसी कारण के भटक रहा हूँ तो मैं अभव्य हूँ। मगर हे भगवान, मैं अभव्य नहीं हूँ, मैं भव्य हूँ। मुझे ये विवेक जगा है, मुझे ये जिज्ञासा जगी है, मैं कौन हूँ? मैं भव्य हूँ या अभव्य हूँ? ये रुचि इस बात को बताती है कि मैं भव्य हूँ। भीतर से अभव्य को यह भी अहोभाव नहीं आता। ऐसा अहोभाव, उस अहोभाव के लिए मैं भावना पाता हूँ। हे भगवान, मैं भव्य हूँ, मैं मुमुक्षु हूँ, मैं आत्मार्थी हूँ, मैं जिज्ञासु हूँ। मेरे भीतर में चैतन्य तत्व के लिए अहोभाव जगा है। सारा जग एक और और चैतन्य तत्व एक और। मैं तैयार हूँ।
जिस चैतन्य तत्व को तीन लोक के वैभव से भी तोला न जा सके, जिसकी किसी पराये से तुलना न हो सके, ऐसा अतुल चैतन्य तत्व मैं हूँ। हे भगवान, हूँ बहु भूली गयो। ये मेरे हृदय के अंतःकरण से निकले हुए उद्गार है। ज्ञानी की क्षमापना निराली है। ज्ञानी का जीवन ही निराला है। ज्ञानी का दृष्टिकोण अत्यंत निराला है। ज्ञानी वहाँ तक पहुँच जाते हैं जहाँ कवि भी नहीं पहुँचते हैं। इसलिए क्योंकि ज्ञानी सत्य के लोक में विचरण करते हैं और कवि कल्पना के लोक में। और ये सारा जीवन सत्य भी है और कल्पना भी है, और दोनों दृष्टि से जो देख सके वे ही परम कृपालु देव है। इसलिए परम कृपालु देव आत्मज्ञानी भी है और कवि भी है। ऐसे परम कृपालु देव ने गृहस्थ अवस्था में रह करके जो क्षमापना, जो क्षमा याचना, जो भीतर के दोषों का स्वीकार किया, मैं भी अपने जीवन में उन सभी दोषों का स्वीकार करता हूँ। स्वभाव से मैं निर्दोष हूँ, फिर भी पर्याय में मैं अनंत दोष से भरा हूँ। स्वभाव से मैं परमात्मा हूँ, मगर वर्तमान में पर्याय में मैं पामर हूँ। स्वभाव से मैं तीन लोक का नाथ हूँ, मगर पर्याय में मेरी हालत ऐसी है जैसे मैं अनाथ हूँ। हे वितरागी परमात्मा, हे भगवान, हूँ बहु भूली गयो। परम कृपालु देव की क्षमापना यहीं से ही प्रारंभ होती है। हे भगवान, हूँ बहु भूली गयो।
किसे भूल गया? हे भगवान, हूँ बहु भूली गयो। मैं किसे भूल गया? मैं भगवान को ही भूल गया। हूँ बहु भूली गयो, मैं बहुत भूल गया। यही कारण है पूज्य गुरुदेव श्री कांजी स्वामी ये कहते हैं, प्रत्येक अज्ञानी भूला हुआ भगवान है। हे भगवान, हूँ बहु भूली गयो। द्रव्य में शक्ति ऐसी है कि तीन लोक को एक समय में जान सके, तीन काल और तीन लोक को, लोक को ही नहीं अलोक को भी एक समय में जान सके। ऐसी शक्ति वाला भगवान आत्मा, जिसे इतना भी याद न आया कि मैं भगवान हूं, मैं मूढ़ बना रहा, मैं मदोन्मत्त मोहासक्त, जिसे स्वयं का कोई होश नहीं। मोह की शराब पी करके ये भूल ही गया कि मेरा घर कहाँ है। मोह की शराब पी करके अपने घर के आंगन पर ही खड़ा था और गली गली में जाकर के मैंने गुरुओं से पूछा कि मेरे घर तक पहुंचने का रास्ता कौन सा है। सदगुरु ने ये कहा कि तू अपने घर पर है, तू अपने घर पर है, घर के आंगन में भी नहीं, तू अपने घर पर है। मैंने इन वचनों को सुना, मगर फिर भी थोड़ी ही देर में मैं भूल गया। हे भगवान, हूँ बहु भूली गयो।
और ऐसा नहीं है कि मुझे याद नहीं रहता, मेरी रुचि ही नहीं थी, मुझे अहोभाव ही नहीं था। ये अहोभाव न होना ये महा अपराध है। जिस चैतन्य तत्व की पुकार को छह खंड के अधिपति चक्रवर्ती की संपदा से भी न तोला जा सके, चक्रवर्ती की संपदा से भी जिनके वचनों का मूल्यांकन न किया जा सके, ऐसे चैतन्य परमात्मा के प्रवचनों को, ऐसी चैतन्य की पुकार को इतनी महिमावान कही। जब चैतन्य तत्व की पुकार इतनी महिमावान है तो मैं तो स्वयं चैतन्य तत्व हूं, ऐसा अहोभाव न जगा। हे भगवान, हूँ बहु भूली गयो। भूल गया ये सत्य है, मगर भूलने का स्वभाव ये सत्य नहीं है। स्वभाव तो जानना है, स्वभाव तो लोकालोक को जानना है, मगर रुचि के अभाव के कारण ही हे भगवान हूँ बहु भूली गयो। रुचि ही नहीं थी। धन, संपत्ति, पद, प्रतिष्ठा, ये सब मुझे याद रहा, सिर्फ हे भगवान मैं आपको ही भूल गया। सब कुछ याद था, मगर जिसमें रुचि थी वह मुझे याद रहा। मैंने शिकायत की कि अब मैं भूल जाता हूं, मुझे याद नहीं रहता। अभी सुने हुए जिनेंद्र भगवान के वचन मुझे याद नहीं रहते, मैं भूल जाता हूं।
सत्संग सुनता हूं मगर उम्र हो गई है, अब याद नहीं रहता। बुढ़ापा आ गया है, याददाश्त अब घट गई है। अब जीवन का संध्या काल आया है, अब सूर्य ढलने लगा है। हे भगवान, अब मुझे याद नहीं रहता, मैं भूल जाता हूं। भगवान के सामने जाकर के स्वीकार किया कि अब मुझे याद नहीं रहता है। मगर पचास साल पहले सम्मेद शिखर की यात्रा के दौरान किसी ने एक चदर ओढ़ने के लिए नहीं दी थी, वो आज मुझे याद है। और प्रवचन सुबह का एक घंटे के बाद भी याद नहीं है। हे भगवान, मैंने नाटक बहुत किए कि मैं भूल जाता हूँ। सत्य यह है कि चैतन्य की रुचि ही नहीं थी, जगत की रुचि से जगत मुझे याद रहा, मगर हे भगवान, मैं आपको ही भूल गया। इस दोष का मैं अब प्रतिक्रमण करता हूं। हे भगवान, हूँ बहु भूली गयो, मैं भूल गया। मैं स्वच्छंदी होकर के मैंने अपने को बचाना चाहा। मैंने स्वयं के दोषों को ढांकने के लिए वकालत की, स्वयं के दोष को ढकने के लिए मैं वकील बना और दूसरों के दोष को देखने के लिए मैं जज बना। इन सभी दोषों के लिए अब मैं प्रतिक्रमण करता हूं। मैं स्वीकार तो करूं कि मेरी रुचि चैतन्य तत्व के लिए अभी जगी ही नहीं है। सारे जग को मैं ठग सकता हूं मगर सर्वज्ञ भगवान को नहीं। सारे जग को मैं ठग सकता हूं मगर स्वयं को नहीं। मैं कहीं से आम को चुरा लेता हूं, कोई नहीं देखता है, मगर सर्वज्ञ भगवान तो देखते हैं न। सर्वज्ञ भगवान देखते हैं मगर मैं सर्वज्ञ भगवान को कहाँ देखता हूं। इसलिए लगता है इस पाप को किसी ने नहीं देखा, न जग ने देखा, न भगवान ने देखा। मगर तीन लोक का नाथ जो निज भगवान, इस भगवान ने तो देखा है। मैंने तो देखा कि यह आम मैंने चुरा लिया, किसी और ने देखा या नहीं पता नहीं, मगर मैंने तो देखा नहीं। मैं जग को ठग सकता हूं मगर अपने को नहीं। मैं सभी दोषों को जानता हूं, इसलिए मैं अपने दोषों का स्वीकार करता हूं।
हे भगवान, हूँ बहु भूली गयो। ये चालबाजी है, ये धोखाधड़ी है, यह राजनीति है, ये चाणक्य की चाल है। यह सत्य नहीं है कि मैं भूल जाता हूँ। सत्य यह है कि मुझे भूल जाना है। सत्य यह है, जागृति में मेरी रुचि नहीं है। सत्य यह है कि मैं नींद में हूँ, नींद में हूँ, नींद में न भी हो तो भी नींद की दवाई लेकर के मैं सोता हूँ। सदगुरु जगाते हैं, परिवारजन, मित्र, शत्रु ये सुलाने आते हैं। सुलाने वालों की संगति प्यारी लगी। पत्नी और पति ने इंद्रिय भोगों के लिए कहा, वह मीठा लगा, ऐसा लगा जैसे लोरिया सुना रही है। मुझे बेहोश होकर के सोना था, जागना नहीं था, इसलिए गुरु स्मरण में न आए और ये गोरख धंधा चलता रहा। हे भगवान, सत्य यह है कि मुझे रुचि ही नहीं थी, मैंने धोखा दिया है स्वयं को ही। हे भगवान, हूँ बहु भूली गयो। पूजा करने गया, भक्ति करने गया, चित्त कहीं और भटक रहा था। मगर अंत में जब क्षमापना आई तब जाग गया। बिन जाने वा जान के तुरंत ही दोष का स्वीकार करना आया, उसमें तो जागृत हो गया। यह आनंद के समाचार नहीं है। भगवान के सामने ये मैं कहता हूँ, ये आनंद के समाचार नहीं है। हे भगवान, हूँ बहु भूली गयो। मगर भगवान ये कहते हैं कि जो तू कहता है हूँ बहु भूली गयो। किसने मना किया था याद करने के लिए? कर लेता। किसी ने रोका तो नहीं था, किसी ने कहा तो नहीं था कि भूल जा। मेरी दिव्य ध्वनि में तो ये पुकार थी कि तू जाग, मोह की निंदिया टूटे और ये चेतन जागे।
ये सबसे बड़ी शराब है, इससे बड़ी कोई शराब नहीं, मोह की शराब। मोह का नशा, इस नशे में ही नशे में मैं भूल गया कि मैं कौन हूं। मगर शरीर साथ नहीं देता, इसलिए भूल जाता हूं। मैं क्या करूं, शरीर साथ नहीं देता। मेरे जैसा मायाचारी कपटी और कोई नहीं। हे भगवान, हूं बहु भूली गयो। यह जानते हुए परम कृपालु देव की क्षमापना कि शुद्ध बुद्ध चैतन्य घन हूं, तीन लोक का नाथ हूं। देह इतना सुंदर है, देह इतना तेजोमयी है, देह की कांति उसे कैसे मैं व्यक्त करूं, कोई शब्द नहीं, मगर वस्त्र इतने गंदे हैं, इसका भी मैं स्वीकार करता हूं। देह सुंदर है, वस्त्र मलिन है। मैं चैतन्य परमात्मा त्रिकाल शुद्ध हूं, मगर पर्याय में जो मलिनता है, इन गंदे वस्त्रों का लिए अब मैं प्रतिक्रमण करता हूं। हे भगवान, हूं बहु भूली गयो, मैं भूल गया, बहुत भूल गया, बहुत भूल गया। इस जगत में चैतन्य के अतिरिक्त बहुत कुछ है ही नहीं, बहुत कुछ नहीं, चैतन्य ही सब कुछ है। मगर ये नहीं कहा कि मैं सब कुछ भूल गया, ये कहा कि मैं बहुत भूल गया, क्योंकि कुछ तो याद रहा है, सब कुछ नहीं भूल गया। मैं बहुत भूल गया हूं, यह तो मुझे याद रहता है, इसलिए मैं यह नहीं कह सकता कि मैं सब कुछ भूल गया।
मुझे याद नहीं रहता जब मैं स्वीकार करता हूं कि मुझे याद नहीं रहता, मगर इतना तो याद रहता है कि मुझे अब याद नहीं रहता। हे भगवान, हूँ सब कुछ भूली गयो एम नहीं, मैं सब कुछ भूल गया ऐसा नहीं, मैं बहुत भूल गया हूँ, बहु भूली गयो। जो मुझे याद रखना था वह याद रखा, जो भूलना था वह भूल गया। ये मेरी मौज थी। किसी के लिए हुए रुपये उसे वापिस देने हैं, किसी को दिए हुए रुपये वापिस लेने हैं, मगर किसी से लेने हैं यह तो मुझे याद रहा, किसी को देने हैं यह मैं भूल गया। भूलने की आदत नहीं है, जिसे भूलना है उसे मैं भूल जाता हूं, जिसे याद रखना है उसे मैं याद रखता हूं। ये बीमारी नहीं है, ये रुचि है। जिसकी रुचि है वह मुझे याद रहता है। हे भगवान, हूं बहु भूली गयो, क्योंकि मुझे स्वयं की रुचि ही नहीं थी। मैं भूल गया हूं, मैं खो नहीं गया, मैं भूल गया हूं। मैं नष्ट नहीं हो गया हूं, मैं जड़ नहीं हो गया हूं, मैं हूं, मैं सत्ता स्वरूप हूं, मगर इस सत्ता को मैं भूल गया हूं। इस सत्ता को मैं भूल गया हूं। घर के बाहर मुझे निकलना है और चाबी मैंने अपने हाथ में ही रखी है और मैं सारे घर में चाबी ढूंढता हूं और ये कहता हूं कि मैं भूल गया चाबी कहां खो गई। चाबी कहीं नहीं खोई, क्योंकि दुनिया की कोई भी वस्तु वस्तु के पीछे नहीं खोती। दुनिया की प्रत्येक वस्तु ज्ञान में से खो जाती है। जब वह वस्तु ज्ञान में जानने में आती है तब हम कहते हैं कि वस्तु मिल गई। वस्तु वस्तु में नहीं मिलती, वस्तु ज्ञान में मिलती है। सारे घर में मैंने चाबी को ढूंढा, चाबी नहीं मिली। कहा कि चाबी खो गई है, मगर चाबी तो मुट्ठी में थी। जब मुट्ठी खोल के देखा तो चाबी मिल गई। चाबी नहीं मिली, चाबी का ज्ञान मिला कि चाबी यही है। वस्तु खोती ही नहीं है, वस्तु तो वहीं पड़ी है, सिर्फ वस्तु का ज्ञान खो जाता है।
मैं खोया नहीं हूँ, मैं कहीं गया नहीं हूँ, मैं त्रिकाल सत्ता स्वरूप हूँ। सिर्फ ज्ञान में नहीं है, सिर्फ समझ में नहीं है। इस समझ में न होने का नाम है हे भगवान हूँ बहु भूली गयो, मैं बहुत भूल गया। हे भगवान हूँ बहु भूली गयो। मुक्ति के मार्ग पर मैं निकला था, मैं भूल ही गया, रास्ते को मैं भूल गया। किस रास्ते से मैं जाऊं, रास्ते को मैं भूल गया। भटक रहा हूं रास्ते पर पागल की भांति, किस राह पर चलूं कोई विवेक नहीं है। और अंधेरा है, सूर्यास्त हो चुका है, अब मार्ग पर चलना है, क्या करूं? तब किसी उपकारी ने जलता हुआ दिया लेकर मेरे पास आया और ये कहा, ये मार्ग सरल है, सीधा है, ये सिद्धपुर का मार्ग है, तो सीधा चल। मैंने उससे दीपक मांगा, उन्होंने दीपक देने से मना किया। उन्होंने कहा कि तेरे पास दीपक है, तू जो थोड़ा दूर है निकटा तेरा दीपक प्रज्वलित कर और सिद्धपुर के मार्ग पर यात्रा कर, क्योंकि इस मार्ग पर दूसरों का दीपक काम में नहीं आता। अंधेरा है, मार्ग भटका हूँ, उपकारी का दीपक मेरे निकट आया और कहा मार्ग सीधा है, सिद्धपुर का मार्ग सीधा मार्ग है। सिद्धपुर का मार्ग, सिद्धपुर का मार्ग सीधा ही हो सकता है, टेढ़ा नहीं हो सकता। ये मार्ग सीधा है। यही तो वजह है कि लोक के अग्रभाग पर, सिद्ध क्षेत्र पर सीधा ही तो गमन होता है, टेढ़ा गमन नहीं होता, क्योंकि मार्ग सीधा है। अंधेरे में मैं भटक रहा था, पंचम काल ये अंधेरा है, जहाँ सूर्य नहीं है, सूर्यास्त हो चुका, केवल ज्ञानियों का सूर्य अब न रहा। मगर कितना भी अंधेरा है, सूर्यास्त हो चुका है, केवली के सूर्य का अस्त हो चुका है, मगर सदगुरु का दिया अभी भी जल रहा है।
परम उपकारी सदगुरु के जलते हुए दीपक को देखकर उनसे मैंने कहा कि मुझे सिद्धपुर जाना है, मार्ग कौन सा है? परम उपकारी सदगुरु ने कहा, तेरे पास दीपक है, सिर्फ ये जो दूरी है ये दूरी मिट जाए तो तेरे दिए को थोड़ा और निकट लेके आ, तू मेरे निकट आ, तेरे ज्ञान का दीपक प्रज्वलित होगा। मगर देह से नहीं, वाणी से नहीं, मन से नहीं, भीतर के अहोभाव से, भीतर के अहोभाव से। और तेरा दीपक एक बार जल जाए, बस फिर तू यात्रा कर, फिर तू मुझसे भी दूर हो जा। मैं तैयार हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ मेरे जलते दीपक की ज्योति की संगति में रह करके जब तेरा दीपक जलेगा, मगर मेरे दीपक में से कुछ भी कम न होगा। ये धन ऐसा नहीं है कि सौ रुपया मेरे पास में है और मैंने तुझे एक दिया तो मेरे पास निन्यानवे रहे, थोड़ा कम हो गया। ये धन ऐसा नहीं है, तू निकट आ और तेरा दीपक जलेगा, मगर मेरे में से कुछ भी कम न होगा। परम उपकारी सदगुरु की करुणा अपरंपार है। जलता हुआ दिया मिला, सामने सदगुरु है, अंधेरा है, उस अंधेरे में अजगर भी है, उस अंधेरे में लुटेरे भी है, उस अंधेरे में शेर और बाघ जैसे जानवर भी है। उस अंधेरे में अजगर मुंह फाड़ करके तैयार है। यदि आत्महित नहीं किया तो निगोद में तैयार रह, निगोद की तैयारी कर। जंगली जानवर तैयार है, नरकादि गति तैयार है। इस अंधेरे में अब तू सावधान हो जा, क्योंकि लुटेरे भी बहुत है। गली गली में कुगुरु तुझे लूटने के लिए तैयार बैठे हैं। धन का लुटेरा भला है, धन लूटता है।
इज्जत का लुटेरा भला है, इज्जत लूटता है, मगर श्रद्धा का लुटेरा धन भी लूटता है, इज्जत भी लूटता है। इतना ही नहीं, शिष्य का सारा जीवन लूट लेता है। कुगुरु बहुत है, गली गली में है, इसलिए हे ज्ञान दीपक, जलते हुए दीपक को लेकर जो परम उपकारी परम कृपालु देव जो खड़े हैं उनके निकट आ। हे परम कृपालु देव, हूँ बहु भूली गयो। आप खड़े थे फिर भी मैंने आपकी ओर न देखा और अपने को मनाया कि अभी काल अभी बाकी है, मगर ये देखा ही नहीं, काल तो मुंह फाड़ करके तैयार है। ये देखा ही नहीं कि काल की काली घटा, काल की काली छाया के नीचे ही तो मैं बैठा हूं। यहां पर सिर पर तलवार लटक रही है, रस्सी से बंधी हुई उस तलवार को ये पक्षी, ये कौवे चोंच मार मार करके उस रस्सी को काट रहे हैं। कब ये रस्सी कटेगी और तलवार गिरेगी यह पता नहीं, और मैं मस्त होकर के सो रहा हूं कि अभी काल बाकी है, सम्यक दर्शन कभी कर लेंगे। हे परम कृपालु देव, ये सब जानते हुए मैं अनजाना बना रहा। हे भगवान, हूँ बहु भूली गयो। आज मैं आपके चरणों में आता हूं, आपकी शरण में आता हूं, आपकी शरण में आता हूं। હે ભગવાન, હું બહુ ભૂલી ગયો. મેં તમારા અમૂલ્ય વચનને લક્ષ્યમાં લીધા નહીં. મેં તમારા અમૂલ્ય વચનને લક્ષ્યમાં લીધા નહીં. आपने कहा कि तू स्वयं ही परमात्मा है, मगर मैं मानने को तैयार न हुआ कि मैं परमात्मा, मैं परमात्मा, मैं परमात्मा होता तो यहां क्यों? इस स्वरूप को ही न समझा।
आपके जो वचन है, ये वचन अमूल्य वचन है। ये धन देकर खरीदे नहीं जा सकते, धन देकर खरीदे नहीं जा सकते, इसका मूल्य नहीं हो सकता, प्रवचनों का मूल्य नहीं हो सकता, कंप्यूटर का मूल्य हो सकता है जिसमें से प्रवचन सुनते हैं, मोबाइल का मूल्य हो सकता है जिसमें से प्रवचन सुनते हैं, CD, DVD, pen drive, hard disk, इनका मूल्य हो सकता है, प्रवचन का मूल्य नहीं हो सकता। यह अमूल्य है। पत्नी के वस्त्र को बाजार से खरीद सकते हैं, पत्नी को नहीं खरीद सकते, उसका मूल्य नहीं किया जा सकता। वस्त्र का मूल्य हो सकता है, व्यक्ति का नहीं। ये सब उपकरण वस्त्र की भांति है जो बाजार से मिल सकते हैं, मगर हे भगवान, आपके वचन अमूल्य है। मैं तुम्हारा અમૂલ્ય વચનને લક્ષ્યમાં લીધા નહીં, લક્ષ્યમાં લીધા नहीं, सुने नहीं ऐसा नहीं, सुनने के लिए तो बैठा था, मगर सुनकर के भी विरोध किया। संसार में तो शत्रु बहुत थे, मगर थोड़ी कमी लगी कि सदगुरु को भी शत्रु बना दिया। संसारी जनों का तो विरोध किया, मगर एक स्थान भी बाकी न छोड़ा जहां मैंने अपनी मलिन वृत्ति को बाहर न निकाला। आपके वचन मैंने सुने, मगर आपके वचन मुझे पचे नहीं, थोड़े कठोर लगे, पचे नहीं, क्योंकि आपके वचन लोहे के चने की भांति कठोर थे, वचन कठोर थे, मगर आपकी करुणा अत्यंत कोमल थी और वे कठोर वचन भी मेरे हित के लिए थे।
मेरे हित के लिए थे, मगर उन वचनों को मैंने समझा ही नहीं। आपके वचन मैंने सुने मगर पचे नहीं। ये चने मैंने खाए मगर पचे नहीं, अपचा हो गया। और अपचा तीन प्रकार से हो सकता है। जब कोई भोजन पचे नहीं तो उल्टी हो जाती है, या फिर कब्ज हो जाता है, या फिर दस्त हो जाता है। तीन प्रकार से भोजन पचता नहीं है। आपके वचन मुझे पचे नहीं। आपके वचन मैंने सुने और उल्टी हो गई। जैसे ही भीतर गए और बाहर निकाले, क्या कहते हो मैं परमात्मा? ये हो ही नहीं सकता, मैं तो पापी हूं। मैंने आपके वचनों को भीतर तो डाला मगर तुरंत ही बाहर निकाला, उल्टी हो गई। मुझे आपके वचन पचे नहीं। कभी-कभी आपके वचन मैंने सुन भी लिए मगर कंठस्थ करके पंडित हो गया। भीतर पड़ा है मगर काम में कुछ भी नहीं आ रहा। आपके वचन का मुझे कब्ज हो गया, अंदर है मगर कुछ भी उपयोग में नहीं आ रहा, भरा है मगर फिर भी अधूरा हूं। और कभी-कभी सुन भी लिया मगर सुनते ही थोड़ी ही देर में बाहर निकाल दिया, पचा नहीं, दस्त हो गया। उठा कि याद भी न रहा कि सत्संग में क्या सुना था। हे भगवान, मैं તમારા અમૂલ્ય વચનોને લક્ષ્યમાં લીધા નહીં, पचे नहीं आपके वचन, मैं તમારા અમૂલ્ય વચનને લક્ષ્યમાં લીધા नहीं। आपने तो सावधान किया था, आपने तो जगाया था, आपने तो सुबह सुबह चैतन्य की पुकार की थी, आपने पुकार की थी चैतन्य चैतन्य चैतन्य, मगर मैं जागा नहीं। आपकी पुकार सुनकर के भी मैं पाप करता था, मगर पाप करना छोड़ करके फिर मैं पुण्य करने लगा। आपकी पुकार सुनकर के मैं जागा नहीं।
बाई और मुंह रख करके सो रहा था, फिर दाई और मुंह करके सोने लगा। मैंने सिर्फ करवट बदली, करवट बदल करके फिर दूसरी करवट पर वहां सो गया, मगर जागा नहीं। कभी पाप में सोया, कभी पुण्य में सोया, मगर दोनों में सोता रहा। मैंने आपके वचनों को लक्ष्य में लिया नहीं, मैं जागा नहीं। हे परम कृपालु देव, हे ભગવાન, મેં તમારા અમૂલ્ય વચનને લક્ષ્યમાં લીધા નહીં, અમૂલ્ય વચનને લક્ષ્યમાં લીધા નહીં, તમારા કહેલા અનુપમ તત્વનો મેં વિચાર કર્યો નહીં, તમારા કહેલા અનુપમ તત્વનો મેં વિચાર કર્યો નહીં। यह तत्व अनुपम है, सिद्ध गति जैसे अनुपम है, ध्रुव अचल अनुपम, ऐसे ही आपके वचन भी अनुपम है। इसलिए अनुपम है क्योंकि अनुभव प्रमाण से निकले हुए वचन है, इसलिए आपके वचन अनुपम है। आपकी वाणी अनुभव से निकली है। आपका मस्तिष्क नहीं बोलता है, आपका हृदय बोलता है। તમારા કહેલા અનુપમ તત્વનો મેં વિચાર કર્યો નહીં, ये अपराध है। इसलिए क्योंकि विचार किए बिना अनुभूति नहीं होती। तत्व का विचार नहीं किया। अनुपम तत्व, ये अनुपम तत्व और कोई नहीं। तत्व तो सात है, मगर अनुपम तत्व यह चैतन्य तत्व है। मैंने चैतन्य तत्व विचार किया नहीं। चैतन्य तत्व विचार से ध्यान की यात्रा होती है। मैंने चैतन्य तत्व विचार किया नहीं, मैंने अनुपम तत्व का विचार किया नहीं। और जो जो भी मैं अपने दोष व्यक्त कर रहा हूं, इन दोषों से छूटने का अब मैं प्रयास करता हूं।
आपने कहा था उत्तम તમારા प्रणीत करेला, उत्तम शील ने सेव्યું नहीं। आपने शील का स्वरूप समझाया था, मगर मैंने शील का पालन किया नहीं। कुशील सेवन किया, शील का सेवन न किया। और शील का सेवन तब तक नहीं होता जब तक शल्य का त्याग नहीं होता। मिथ्यात्व का कांटा जब तक भीतर से निकले नहीं, तब तक शील का सेवन कैसे हो? ब्रह्म का पता ही नहीं तो ब्रह्म में विचरण करूँ कैसे? मैंने अठारह हजार प्रकार के ब्रह्मचर्य के भेद कंठस्थ किए, मगर एक अभेद ब्रह्म को तो जाना नहीं। ब्रह्मचर्य के अठारह हजार प्रकार के भेद हो सकते हैं, ब्रह्म तो एक है, अभेद है, जिसके आश्रय के बिना शील का सेवन हो ही नहीं सकता। उत्तम शील का सेवन मैंने किया नहीं, आपने ही प्रणीत किया, आपने बताया प्रत्येक द्रव्य स्वतंत्र है। इस जगत में दो द्रव्यों के बीच में मिलावट कभी हो ही नहीं सकती। मगर यह वृत्ति की मलिनता ऐसी कि मैंने चाहा पत्नी मुझे सुख देगी, पति मुझे सुख देगा। मैं पत्नी में इतना तन्मयी हो जाऊँ, पति में इतनी तन्मयी हो जाऊँ, मगर एक द्रव्य दूसरे द्रव्य में मिल ही नहीं सकता। आपने प्रणीत किया उत्तम शील को, मगर मैंने शील का सेवन न किया। पत्नी से सुख की भीख मांगी, पति ने पति, पति से सुख की भीख मांगी। पत्नी पति से सुख मांगती है, पति पत्नी से सुख माँगता। दोनों दुखी है, दोनों दुखी है। पत्नी चाहती है पति से सुख मिल जाएगा, पति मानता है पत्नी से सुख मिल जाएगा। दोनों एक दूसरे से सुख लेने में लगे हैं, मगर मिलता नहीं है। दोनों एक दूसरे से सुख मांग रहे हैं। ये स्थिति ऐसी है जैसे दो भिखारी एक दूसरे से भीख मांगते हैं। दो में से किसी के पास धन नहीं है और दोनों एक दूसरे से मांगते हैं। यदि पत्नी के पास सुख होता तो पत्नी तुम्हें भोगने आती ही क्यों? पत्नी सुख लेने आती क्यों? आती है क्योंकि उसके पास ही सुख नहीं है। मगर ये विचार मैंने आज तक किया नहीं, और विचार भी आया तो भीतर में पुरुषार्थ जगा नहीं। और पुरुषार्थ का एक ही उपाय है, सदगुरु की संगति, शील पुरुष की संगति, शील स्वभावी सत्पुरुष के आश्रय से पर्याय में शील का सेवन होता है। તમારા प्रणीत करेला उत्तम शील ने सेव्યું नहीं, ये दोष है, यह दोष है। भक्ति बहुत भाव से करता था, मगर भीतर की वासना कहाँ गई? ऐसी की ऐसी। जन्म से लेकर के मंदिर तो गया, विचार ही न आया। इतनी भक्ति थी, अंध भक्ति थी, भोजन न करूंगा तो चल जाएगा, भूखा रहो प्यासा रहो, भगवान की भक्ति मैं इतना मस्त था कि भोजन भी याद न आया। भजन में इतना मस्त था कि भोजन याद न आया। कैसी मेरी भक्ति! बचपन से धर्म करता था, बचपन से धर्म करता था कि भोजन भी याद नहीं आता था। यदि इतना भजन करने वाला जिसे भोजन याद न आया, तो जवानी आते ही पत्नी को भोगा कि यह भी पता न चला कि बच्चा पैदा हो गया। यदि भजन किया था तो ये वासना कहां से आई? भक्ति की थी तो ये भोग कहां से निकले? भक्ति की थी वह ऊपर ऊपर की थी, भीतर तो वासना का कीड़ा ढका हुआ पड़ा था। हे भगवान, इस कीड़े से मुक्ति का उपाय आपने बताया, मगर मैंने उसका सेवन न किया। इस अपराध का अब मैं प्रतिक्रमण करता हूं।
मैं प्रतिक्रमण करता। ये सत्य होने पर भी, ये सब कुछ जानता होने पर भी मैं अनजाना बना रहा। તમારા પ્રણીત કરેલા ઉત્તમ શીલને સેવ્યું નહીં। તમારા કહેલા દયા, શાંતિ, ક્ષમા અને પવિત્રતા મેં ઓળખ્યા નહીં। દયા, શાંતિ, ક્ષમા, પવિત્રતા મેં ઓળખ્યા નહીં। दया को पहचाना नहीं। दया को पहचाना नहीं। मैंने बहुत दया की, वरना नौवे ग्यारहवें तक जाता कैसे? मगर उस दया से दूसरे जीवों को तो बचाया, मगर दूसरे को बचा सकता हूं इस भाव से स्वयं को ही मार डाला। कर्तृत्व भाव से स्वयं को मारा। हे भगवान, मैंने दया का पालन किया, मगर निज आत्मा के प्रति दया न आई। प्राणी दया बहुत पाली, इतना पालन किया कि अंतर दया का स्मरण भी न आया। दया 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 करते करते मैं इतना निर्दयी हो गया कि चैतन्य परमात्मा कोई है ऐसा विचार तक न आया। मेरी दया आज तक पाली गई, खतरनाक निकली। जग को बचाने निकला, मगर खुद को ही नहीं बचाया। दूसरे डूबते हैं उन्हें मैं बचाने गया, मगर खुद डूबने से बच नहीं रहा, उसका तो विचार भी ना आया। दूसरे को जगाने गया, मगर खुद सोता रहा, कल्पना में स्वप्न देखता रहा कि सबको जगा दूं।
मेरी खुद की आंख का ऑपरेशन नहीं हुआ था, मैंने दूसरे की आंख का ऑपरेशन करना चाहा। मैं खुद ही नहीं बच सकता और मैं दूसरे को बचाने जा रहा हूं। दुनिया में भले ये कहते हैं दया डाकण ने खाई, मगर मेरी दया ऐसी थी जिसने मुझे ही खा लिया, मेरा ही घात किया। अब हे वितरागी परमात्मा, मैं अब दया का स्वरूप समझता हूं, स्वदया समझता हूं, उसकी पहचान करता हूं। आपने जो शांति का स्वरूप समझाया था वह मैंने जाना नहीं। मैंने शब्द से मौन हो जाने को शांति समझा। बातें की बहुत, मगर वह ऊपर ऊपर की बातें थी। सारे जग में शांति हो, ये भावना भाई, सारे जग में शांति हो। मगर सारे जग में शांति हो ऐसा जो विकल्प आत्मा में उत्पन्न हुआ, यही तो अशांति है। स्वरूप की ओर ध्यान न जाना और जग की ओर ध्यान जाना, यही तो अशांति है। मगर इसका एहसास ही न हुआ, शांति को पहचाना ही नहीं। वाणी से बोला, शब्दों में बोला, शब्दों में लिखा, बड़े बड़े कार्यक्रमों का आयोजन किया, बड़े बड़े बोर्ड लगाए, पताके पर लिख करके रखा, शांति रखे, शांति जाड़वो, शांति रखो, शांति रखो, मगर चुप हो जाओ, इसको शांति समझा। शांत स्वरूप का आश्रय लेकर के निर्विकल्प होना यह शांति है, इसे मैंने पहचाना नहीं। मैंने दया को पहचाना नहीं, शांति को पहचाना नहीं, मैंने क्षमा को पहचाना नहीं।
मैंने क्षमापना को पहचाना नहीं, मैंने उत्तम क्षमा को पहचाना नहीं। जिस जिसको मैंने पीड़ा पहुंचाई है उसके पास जाकर माफी मांगना, मैंने इसे क्षमापना माना। एक इंद्रिय से पंचेंद्रिय के पास जाकर के क्षमा मांगू, मैंने क्षमा को पहचाना नहीं। जिनके साथ अपराध हुआ है उनके पास रूबरू जाकर के क्षमा मांग लेना, वरना ऋणानुबंध छूटेंगे कैसे? मगर क्षमा का स्वरूप मैंने समझा नहीं। क्षमा सामने वाले के पास जाकर के मांगने का नाम क्षमा नहीं है, वरना जिसके साथ मेरा अपराध हुआ, लड़ाई हुई, उसके पास जाकर के यदि क्षमा मांगने से क्षमा मिलती तो जिसके साथ मेरा अपराध हुआ वह तो मर कर के निगोद में गया, तो क्या मैं भी उसके पास निगोद में जाऊँ? क्षमा का अर्थ मैंने समझा नहीं। उसके पास जाने की जरूरत नहीं, सिर्फ अपने पास चला जाऊँ, इतना ही पर्याप्त है। एक के पास गए कि सबसे क्षमा हो जाती है। मैंने आपके द्वारा समझाई गई क्षमा को समझा नहीं। हे भगवान, हे परम कृपालु देव, मैंने आपके द्वारा समझाई गई पवित्रता को समझा नहीं। मैंने मंदिर को धोया, रोज सुबह उठ करके स्वयं को भी धोया। यह देह स्वयं मंदिर है। परमात्मा के मंदिर को तो धोया, मेरे मंदिर को भी धोया। परमात्मा के मंदिर को धोया और इस देह को भी धोया, स्नान किया। परमात्मा के मंदिर को धोया, इतना ही नहीं, परमात्मा की प्रतिमा को भी धोया। सुबह उठ उठ करके मैंने अभिषेक किया, प्रक्षाल किया। सुबह उठ करके मैंने परमात्मा की प्रतिमा को धोया, पवित्र किया।
महावीर भगवान, आदिनाथ भगवान, इन सबको मैंने पवित्र किया। पानी डाल करके मंदिर भी मैंने पानी से धोया और मूर्ति भी मैंने पानी से धोई। और इस देह को भी मैंने पानी से धोया। पराये का मंदिर और पराई मूर्ति पानी से धोई। मेरा मंदिर भी मैंने पानी से धोया, मगर मेरी मूर्ति को मैंने अब तक न धोया। इसलिए क्योंकि चैतन्य मूर्ति जो है ये पानी से नहीं धुलती, ये चैतन्य मूर्ति ज्ञान में ज्ञान की अनुभूति से, ये ज्ञान की बहती धारा में धुलती है। कर्म के रजकण ज्ञान की बहती धारा में डुबकी लगाने से दूर होते हैं। हे परम कृपालु देव, मैंने आपके द्वारा समझाई गई पवित्रता को समझा नहीं। हे परम कृपालु देव, मैंने पवित्रता को समझा नहीं। ये क्षमापना है परम कृपालु देव द्वारा कही गई, लिखी गई, ये अमूल्य वचन है। और जब परम कृपालु देव ने ये वचन लिखे थे, उस समय के जो भाव थे, उन भावों को, एक एक शब्द के भावों को मैं व्यक्त करने बैठूं, दिन बीत जाए। इतने शास्त्रों के साथ में इन शब्दों के कनेक्शन है, इतने गहरे भाव है परम कृपालु देव के। और जिस समय परम कृपालु देव ये रचना करते हैं, उस समय परम कृपालु देव की उम्र सिर्फ सत्रह साल की है। ये सत्रहवीं साल में ये महापुरुष जीवन की अभी कली खिली है, मगर सत्तर साल का बूढ़ा भी जिस अनुभव से वंचित रहता है, परम कृपालु देव सत्रह वर्ष की उम्र में दीक्षा नहीं ली, घर में रहते हैं, मगर इनकी वाणी में तीर्थंकर का अमृत झरता है। ये जो क्षमापना है, ये मेरा नित्य क्रम है। जैसे ज्ञान दीपकों का नित्य क्रम, दिन में चार बार ध्यान, ये नित्य क्रम है। और मैं तो ये भावना पाता हूं, यदि तुम प्रतिक्रमण करते हो तो इन दिनों इस प्रतिक्रमण पर, इस क्षमापना पर हम चार बार मिलेंगे। आज शाम को, कल सुबह और कल शाम को। इस क्षमापना पर चार सेशन में मैं विवेचन करूंगा। अभी और तीन सेशन इस क्षमापना पर होंगे। उसे तुम एक एक सेशन को चार चार बार कम से कम सुनना और फिर तुम इसे रोज पढ़ना। फिर तुम जब पढ़ोगे तो जो सुना हुआ है, समझे हुए भाव है, वो आपको प्रयोग में जब लेंगे तो बहुत उपयोग में आएंगे। विचार करेंगे, चिंतन करेंगे और सीधा साधा गुजराती भाषा में, इसका हिंदी में भी मैंने पढ़ा मगर वो मुझे रुचि कर न लगा, इसलिए आज मुझे सुबह उठते ही ये भाव आया, इसका हिंदी अनुवाद मैं करूंगा ज्ञान दीपकों के लिए सरल भाषा में। तुम जो प्रतिक्रमण करते हो उस प्रतिक्रमण में भाव नहीं आता है, इसलिए भाव नहीं आता है क्योंकि वह भाषा प्राकृत की है, संस्कृत की है। तुम्हारी मूढ़ता का मैं क्या कहूं। जिन्होंने ये लिखा उस समय वे गुजराती बोलते नहीं थे, हिंदी बोलते नहीं थे, उस समय प्राकृत चलती थी। उस समय रोज लोग संस्कृत में बातें करते थे, जिस भाषा में बात करते थे उस भाषा में उन्होंने लिखा, मगर हमें एक शब्द का अर्थ पता नहीं और उसी को ही याद करके बोलते जा रहे, भाव कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। सत्य यह है कि जिस भाषा को तुम जानते हो, जिस भाषा में तुम्हारा भाव समझ में आता हो, प्रतिक्रमण उसी भाषा में होना चाहिए। यदि कोई बच्चा अमेरिका में रहता है, उसके लिए मैं इसका अंग्रेजी में अनुवाद करूंगा, क्योंकि भाव ही नहीं आएगा। तुम्हारे में कुछ परिवर्तन नहीं आ रहा, क्योंकि भाव ही समझ में नहीं आ रहा। इसलिए अंग्रेज लोग जब यहां आए थे और गालियां देते थे भारत के लोगों को, और भारत के लोगों को कुछ भी नहीं होता था। समता भाव रखते थे, वो समझते थे हमें कुछ भी नहीं हो रहा है, मगर अंग्रेजी में गालियां देते थे, समझ में ही नहीं आ रही थी। क्रोध आएगा कैसे, कोई भाव अंदर से उठेगा कैसे, जिसका अर्थ ही तुम्हें पता नहीं। तुम प्रतिक्रमण में प्राकृत की गाथा बोलते हो, अर्थ ही पता नहीं है, मगर तुम्हें आज तक किसी ने यह कहा नहीं। यह कहने के लिए मेरा जन्म यहां हुआ कि जिसमें तुम्हें भाव न आए, भाषा तो भावों के कपड़े हैं, तुम कपड़े को ही पकड़ते रहे और व्यक्ति तो कहाँ विदा हो गया पता नहीं। अक्सर ऐसा होता है, बिना व्यक्ति का जब कपड़ा दिखता है तो महिमा आती है, व्यक्ति की महिमा नहीं आती। देखते हैं ना, एक मां का जवान बेटा यदि मर जाए, जिंदा था तब इतना बेटे को मां ने नहीं देखा होगा, इतना याद नहीं किया होगा, मगर मरने के बाद में बेटे के कपड़े लटके हो तो बेटा बहुत याद आता है। हमने कपड़े को देख करके ही महिमा जानी, हमने छिलके की महिमा जानी, छिलके को ही कूटते रहे और अनाज के दाने तो कहां बह गए। शब्दों को ही पकड़ा और भावों को न पकड़ा। इसलिए भविष्य में आने वाली पीढ़ियों के लिए जिनके पास ये भाषा पहुंचेगी, मैं उन सभी से ये कहता हूं, तुम्हारे जमाने में तुम्हारी भाषा में जो प्रतिक्रमण लिखा जाए उसका तुम पाठ करना। इस हिंदी को भी तुम छोड़ देना, उस भाषा में तुम प्रतिक्रमण का पाठ करना। तुम इस हिंदी को भी मत पकड़ना। मैं तो सभी भाषाओं को पकड़ने को मना करता हूं और जानता हूं सब भाषा को, फिर भी यह कहता हूं भाषा को पकड़ने से भाषा पकड़ में नहीं आती। भावों को ग्रहण करो तो सामने वाले की भाषा को तुम समझ जाते हो। और यही तो रहस्य है जिसके लिए मैं किसी को ढूंढता हूं। परम कृपालु देव मुझे समझ सकते हैं कि मैं कैसे दुनिया की भाषा को बोल सकता हूं। भाषा को पकड़ने से भाषा पकड़ में ही नहीं आती है। भाव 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 समझ लिया तो भाषा उतरती है, उतरती है। हे ज्ञान दीपक, मेरे पास ऐसी कोई शक्ति नहीं है कि परम कृपालु देव के वचनों का मैं भाव आप तक पहुंचाऊं। फिर भी मैंने साहस किया कि इन चार सेशन में इस क्षमापना का रहस्य मैं खोल सकूं।
अभी इतना ही।
अहो अहो श्री सदगुरु करुणा सिंधु अपार इस पामर पर प्रभु किया अहो अहो उपकार अहो अहो उपकार। देह सहित जिनकी दशा वर्ते देहातीत उन ज्ञानी के चरण में हो वंदन अगणित हो वंदन अगणित हो वंदन अगणित हो वंदन अगणित।